प्रधानमंत्री Narendra Modi आज सुबह 11 बजे टोक्यो 2020 पैरा ओलंपिक खेल में भाग लेने वाले भारतीय पैरा एथलीट टीम के साथ विडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत करेंगे। और इन खेलों में इस बार भारत की ओर से नौ अलग अलग स्पोर्ट्स इवेंट में चौवन पैरा एथलीट देश का प्रतिनिधित्व करने के लिए टोक्यो जा रहे हैं। प्रधानमंत्री के साथ साथ इस कार्यक्रम में खेल मंत्री अनुराग ठाकुर भी जुड़ेंगे और टोक्यो में 24 अगस्त से 5 सितंबर तक इन पैरा ओलंपिक खेलों का आयोजन होना है और भारत की ओर से इस बार इन पैरालंपिकों को, को खेलों में अब तक का सबसे बड़ा दल हिस्सा लेने जा रहा है। और आपको बता दें कि 8 अगस्त को समाप्त हुए टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारत के एथलीटों ने अब तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था। और वहीं भारत ने इन खेलों में एक गोल्ड समेत सात मेडल अपने नाम किए थे। अब देश को पैरालंपिक खेलों में भारतीय एथलीटों में मेडल जीतने की उम्मीद है। और वहीं इससे पहले PM MODI ने कल टोक्यो ओलंपिक 2020 में हिस्सा लेने वाले भारतीय एथलीटों की नाश्ते पर मेजबानी की थी। और इस दौरान उन्होंने स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी और टोक्यो में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली पीवी सिंधु को आइसक्रीम पार्टी भी दी। और दरअसल टोक्यो रवाना होने से पहले PM MODI ने सिंधु से बात करते हुए कहा था कि आपकी टोक्यो में सफलता के बाद मैं आपके साथ आइसक्रीम खाऊंगी। और वहीं यूपी के कौशाम्बी में जिला अस्पताल की बद इंतजामी का दिल को झकझोर देने वाली तस्वीर सामने आ रही है। दरअसल अस्पताल के एसएनयू वार्ड में भर्ती एक नवजात बच्चे के स्टाफ की लापरवाही से हीटिंग पैड लगाने से मौत हो गई है। परिजनों का आरोप है कि स्टाफ नवजात बच्चों को हीटिंग पैड लगाने के बाद नदारद हो गया। तकरीबन घंटे भर बाद परिजन बच्चों को देखने गए तो बच्चा पूरी तरह से जल गया था। उसकी छाती और पेट जलकर फट गया था। बच्चे का शव देखकर परिजन चीखने चिल्लाने लगे। परिजनों ने स्टाफ पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए हंगामा शुरू कर दिया। मौके पर सीएमएस सहित अस्पताल के स्टाफ एसएनसीयू वार्ड में पहुंच गए। अस्पताल प्रशासन अब अपनी गलती पर मृतक बच्चों के घर वालों से माफी मांग रहा है और मृतक बच्चे के पिता ने मझनपुर कोतवाली पुलिस को तहरीर दी है और पुलिस ने तहरीर लेकर घटना की छानबीन शुरू कर दी है।
और वहीं राहुल गांधी के Instragram से एक पोस्ट को हटाने के मामले में Facebook इंडिया के हेड सत्या यादव को आज शाम पाँच बजे एनसीपीसीआर के सामने पेश होना है। और राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने Facebook को नोटिस भेजकर निर्देश दिया था कि वो राहुल गांधी के Instragram प्रोफाइल पर दिल्ली बलात्कार पीड़ित बच्ची के परिवार की पहचान उजागर करने वाले पोस्ट को हटाने को लेकर कार्रवाई करे और आयोग को उसके बारे में जानकारी दे। लेकिन आयोग के मुताबिक अभी तक Facebook की तरफ से उनको कोई जानकारी नहीं मिली है, जिसके बाद समन भेजा गया है और Facebook के अधिकारी एनसीपीसीआर के जनपद स्थित कार्यालय में पहुंचकर या फिर विडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उसके समक्ष उपस्थित हो सकते हैं। Facebook को पत्र लिखकर एनसीपीसीआर ने कहा था कि उसने राहुल गांधी के Instragram पर पोस्ट किया हुआ एक वीडियो देखा है, जिसमें बच्ची के माता-पिता की पहचान उजागर होती है। उसके मुताबिक इस वीडियो में बच्ची के पिता और माता का चेहरा स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है और जो कानून का उल्लंघन है। दरअसल राहुल गांधी पर दिल्ली में कथित तौर पर बलात्कार पीड़ित बच्ची के परिवार से मुलाकात के बाद उनकी पहचान अपने ट्वीट के जरिए सार्वजनिक करने का आरोप लगा था, जिसके बाद राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने इस मामले पर स्वतः संज्ञान लेते हुए पुलिस और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को कार्रवाई करने का निर्देश दिया था।